जय माता दी दोस्तों, आज हम बात करेंगे पूजा कक्ष या मंदिर के बारे में। कोई भी इंसान भले किसी भी धर्म का हो, लेकिन हर इंसान सुख समृद्धि और मन की शांति के लिए घर या दफ्तर में पूजा घर या मंदिर जरूर बनवाता है, जिसमें बैठकर व्यक्ति पूरे दिन के तनाव और चिंता से मुक्त महसूस करता है। लेकिन कई बार पूजा कक्ष या मंदिर का निर्माण करते समय जाने अनजाने में लोगों से vastu संबंधित कुछ गलतियां हो जाती हैं। इन गलतियों की वजह से पूजा का फल व्यक्ति को नहीं मिल पाता है। तो चलिए जानते हैं पूजा कक्ष या मंदिर का निर्माण किस दिशा में होना चाहिए और किन किन स्थानों पर पूजा कक्ष बनाना उचित नहीं है। घर में पूजा कक्ष या मंदिर का निर्माण करने के लिए सर्वश्रेष्ठ दिशा उत्तर पूर्व या ईशान कोण होता है, क्योंकि इस दिशा में भगवान का वास होता है। कहा जाता है कि देवी लक्ष्मी भगवान विष्णु के साथ ईशान कोण में निवास करती है और इस कोण के देवगुरु बृहस्पति ग्रह हैं, जो कि आध्यात्मिक ज्ञान का कारक है और सकारात्मक ऊर्जा का संचार भी इसी दिशा से शुरू होता है। यही कारण है कि यह स्थान पूजा कक्ष बनाने के लिए सबसे उत्तम होता है। जिस घर के ईशान कोण में पूजा कक्ष होता है, उस घर के सदस्य बहुत ही धार्मिक विचारों के होते हैं। उस घर के सदस्य निरोग होने के साथ साथ लंबी उम्र भी प्राप्त करते हैं। इसलिए घर के उत्तर पूर्व या ईशान कोण में पूजा कक्ष बनाना सर्वश्रेष्ठ होता है। घर की पूर्व दिशा में भी पूजा घर या मंदिर का निर्माण करना बहुत ही शुभ होता है, क्योंकि यह दिशा भी ईशान कोण की तरह बहुत ही पवित्र मानी जाती है। इस दिशा के अधिपति सूर्य देवता हैं, जो ज्ञान और प्रकाश के देवता हैं। इसलिए यह दिशा भी पूजा कक्ष बनाने के लिए बहुत ही उत्तम होती है। जिस घर में पूजा कक्ष पूर्व दिशा में होता है, उस घर के सदस्य बहुत ही सात्विक विचारों वाले होते हैं। वह अच्छे कामों से समाज में मान सम्मान प्राप्त करते हैं और घर के सदस्यों पर आध्यात्मिक ज्ञान का गहरा प्रभाव रहता है। इसलिए घर की पूर्व दिशा में भी पूजा कक्ष या मंदिर बनाना बहुत ही शुभ होता है। यदि किसी कारणवश घर के ईशान कोण या पूर्व दिशा में पूजा कक्ष नहीं बनाया जा सकता, तो दूसरे विकल्प के रूप में घर की उत्तर दिशा में भी पूजा कक्ष या मंदिर बनाना शुभ होता है। इस दिशा के अधिपति धन के देवता कुबेर हैं और इस दिशा में सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बहुत ही ज्यादा होता है। इसलिए यह दिशा भी भगवान से जुड़ने के लिए और सकारात्मक ऊर्जा प्राप्त करने के लिए इस दिशा में पूजा कक्ष बनाना बहुत ही शुभ होता है। इस स्थान पर पूजा कक्ष होने से घर के सदस्य बुद्धिमान, विद्वान और ज्ञानवान होते हैं। उन्हें धन से संबंधित कभी भी कोई दिक्कत नहीं आती है। इसलिए घर की उत्तर दिशा में भी पूजा कक्ष का निर्माण बहुत ही उत्तम होता है। घर की दक्षिण दिशा में पूजा कक्ष या मंदिर का निर्माण कभी भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह दिशा मृत्यु के देवता जम की है और यह दिशा पिशाच का निवास स्थान भी है। इस स्थान पर नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बहुत ही ज्यादा होता है, इसलिए इस दिशा में पूजा कक्ष बनाना वर्जित है। इस स्थान पर पूजा घर बनाने से एक नाम मात्र की ही पूजा होगी और पूजा का कोई भी फल नहीं मिलेगा। जिस घर की दक्षिण दिशा में पूजा कक्ष होता है, उस घर के सदस्यों को अनेक तरह की बीमारियां घेरे रखती हैं। घर के निवासी जिद्दी, क्रोधी और भावी होते हैं, इसलिए घर की दक्षिण दिशा में पूजा कक्ष कभी भी नहीं बनाना चाहिए। घर के दक्षिण पश्चिम या नैऋत्य कोण में मंदिर या पूजा कक्ष का निर्माण कभी भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस दिशा के स्वामी राहु ग्रह हैं, जो कि भूत प्रेत का कारक ग्रह होता है। इसलिए इस दिशा में पूजा कक्ष बनाना वर्जित है। इस दिशा में पूजा कक्ष बनाने से घर के सदस्यों के स्वभाव में अभिमान और लालच की वृद्धि होती है और पूजा करते समय पूजा में कोई भी ध्यान नहीं लगता है। इसके अलावा पेट और मस्तिष्क से संबंधित कई प्रकार की बीमारियां हो जाती हैं, इसलिए घर के दक्षिण पश्चिम या नैऋत्य कोण में पूजा कक्ष कभी भी नहीं बनाना चाहिए। घर के उत्तर पश्चिम या वायव्य कोण में भी पूजा कक्ष का निर्माण नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह कोण वायु तत्व का होता है और वायु का स्वभाव चलायमान होता है। इस स्थान पर पूजा कक्ष होने से घर के स्वामी का दिमाग अस्थिर रहता है, वह छोटी छोटी बातों पर घबरा जाता है, उसके दूसरी स्त्री के साथ संबंध होने की संभावना बनी रहती है। इसके कारणों से बदनामी भी उठानी पड़ सकती है। इसलिए घर के उत्तर पश्चिम या वायव्य कोण में पूजा कक्ष कभी भी नहीं बनाना चाहिए। पूजा घर को कभी भी रसोई घर में नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि रसोई घर में प्रयोग होने वाली वस्तुएं जैसे मिर्च मसाला, गैस, तेल, चम्मच, छुरी, कांटा आदि मंगल ग्रह की वस्तुएं हैं। इसलिए रसोई में मंगल ग्रह का निवास होता है। मंगल ग्रह उग्र होने के कारण रसोई घर में पूजा करने वाले सदस्यों की शांति और सात्विकता में कमी लाता है और रसोई घर में पूजा करने से आध्यात्मिक चेतना का विकास नहीं हो पाता है। इसलिए रसोई घर में कभी भी पूजा घर नहीं बनाना चाहिए। पूजा घर के ऊपर, नीचे, सामने या नजदीक शौचालय नहीं होना चाहिए, क्योंकि शौचालय पर राहु ग्रह का अधिकार होता है, जिसकी प्रकृति राक्षस है। राहु ग्रह की राक्षसी प्रकृति और शौचालय की नकारात्मक ऊर्जा पूजा कक्ष के शुद्ध वातावरण को खराब कर देती है, जिसके फलस्वरूप पूजा पाठ का पूर्ण लाभ व्यक्ति को नहीं मिल पाता है। इससे घर में अकारण ही kalesh होता है। घर का स्वामी खुशी का जीवन व्यतीत नहीं कर पाता है। इसलिए पूजा कक्ष के ऊपर, नीचे, सामने या नजदीक शौचालय कभी भी नहीं बनाना चाहिए। पूजा घर को कभी भी शयन कक्ष में नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि शयन कक्ष जल बहलाव का कमरा होता है। इसमें पूजा करने से आध्यात्मिकता में कमी आती है। पूजा का जो लाभ मिलना चाहिए वह नहीं मिल पाता है और इससे पारिवारिक संबंधों में परेशानी आती है। इसलिए शयन कक्ष में पूजा घर नहीं बनाना चाहिए। लेकिन अगर जगह की कमी के कारण आपको शयन कक्ष में पूजा घर का निर्माण करना पड़े तो शयन कक्ष में पूजा घर के चारों तरफ पर्दे लगा देने चाहिए। जब आप रात को सोएं तो पर्दे चारों ओर से गिरा दें, लेकिन यह सब जगह की कमी के कारण ही करना चाहिए। पूजा कक्ष या मंदिर को सीढ़ियों के नीचे नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि पूजा कक्ष सीढ़ियों के नीचे होने से हर व्यक्ति को सीढ़ियों से ऊपर जाते समय पूजा कक्ष के ऊपर से गुजरना पड़ेगा।
जो कि उचित नहीं माना जाता है, क्योंकि इससे भगवान का अपमान होता है और इसके कारण घर के सदस्यों को भगवान का आशीर्वाद कभी भी नहीं मिल पाता है। इसलिए घर में या दफ्तर में पूजा कक्ष या मंदिर को सीढ़ियों के नीचे कभी भी नहीं बनाना चाहिए। पूजा कक्ष को स्टोर रूम में भी नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि स्टोर रूम में घर की अनावश्यक वस्तुएं रखी होती हैं, जिसमें नकारात्मक ऊर्जा बहुत ज्यादा मात्रा में छिपी होती है और स्टोर रूम में पूजा कक्ष होने से यह नकारात्मक ऊर्जा पूजा पाठ में मन नहीं लगने देती है, इसलिए पूजा पाठ का फल बहुत ही कम मिलता है। इसलिए स्टोर रूम में पूजा कक्ष कभी भी नहीं बनाना चाहिए, लेकिन घर में स्थान की कमी के कारण स्टोर रूम में पूजा कक्ष बनाया जा सकता है, लेकिन उसमें अनावश्यक वस्तुएं नहीं होनी चाहिए और उस कक्ष को हमेशा साफ सुथरा और पवित्र रखना चाहिए। उस कक्ष को हमेशा पूजा पाठ के लिए ही उपयोग करना चाहिए। पूजा कक्ष को कभी भी बेसमेंट में नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि बेसमेंट में सूर्य की रोशनी और वायु बहुत ही कम मात्रा में पहुंच पाती है, जिसके कारण बेसमेंट में नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बहुत ही बढ़ जाता है और सकारात्मक ऊर्जा का संचार बहुत ही कम होता है। इसके अलावा कई बार बेसमेंट में अनावश्यक वस्तुएं भी रखी होती हैं, जिसमें नकारात्मक ऊर्जा बहुत ज्यादा मात्रा में छिपी होती है। इसलिए सारे वास्तुशास्त्री बेसमेंट में पूजा कक्ष बनाने की मनाही करते हैं, लेकिन बेसमेंट में पूजा कक्ष बनाया जा सकता है। बेसमेंट का अंदर का भाग चुंबकीय शक्ति से भरपूर होता है, जिसमें पूजा पाठ करना लाभदायक होता है, लेकिन बेसमेंट में रोशनी और हवा की पूर्ण व्यवस्था होनी चाहिए। इसलिए बेसमेंट की उत्तर और पूर्व दिशा में ज्यादा से ज्यादा खिड़कियां होनी चाहिए ताकि रोशनी और हवा का आवागमन बना रहे। इसके अलावा अनावश्यक वस्तुएं भी बेसमेंट में नहीं होनी चाहिए और इसको हमेशा साफ सुथरा और पवित्र रखना चाहिए। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।